Hello friends, welcome to geology aspirant YouTube channel. So आज हम डिस्कस करेंगे crystal के class के ऊपर। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा crystal का class, ठीक है। तो टर्म में ही class है, तो इसका मीनिंग ये कहीं ना कहीं हम बात करेंगे डिवीजन के ऊपर या फिर क्लासिफिकेशन के ऊपर, और you can say sub division, ठीक है, जो भी समझिए। मीन्स यहाँ पर हम कैटेगराइज कर रहे हैं crystal को। जैसे कि इससे पहले भी हमने कैटेगराइज किया था, अगर आपको याद हो, इससे पहले हमने देखा था crystal का कि, क्या देखा था, सिस्टम देखा था हमने। crystal system में हमने क्या कर, क्या किया था, उसमें भी हम जितने भी crystal है सबको कुछ ना कुछ मतलब एक सिस्टम के अंदर रखने को ट्राई किया था। मीन्स हमने टोटल होल जो crystal है उनको सिक्स crystal system में डिवाइड किया था, और इंडिविजुअल crystal system में मल्टीपल नंबर ऑफ crystal आ रहे थे, ठीक है। उस वो crystal किसके बेसिस पे आ रहे थे, according to axis, like that. यहाँ पर भी हम crystal को क्लासीफाई करेंगे या फिर सब डिवाइड करेंगे, बट ये सब डिवीजन जो रहेगा इससे कोई मतलब इस ये सब डिवीजन का crystal का सीमेंट, ये crystal का जो भी हमने सिस्टम देखा था उसके उससे कुछ भी लेना देना नहीं रहेगा, उससे कुछ लिंक नहीं रहेगा। ये क्लासिफिकेशन मतलब कम्प्लीटली डिफरेंट क्लासिफिकेशन है, ठीक है। तो ये क्लासिफिकेशन जो होता है ये on the basis of symmetry element के बेसिस पे हम यहाँ पर क्लासीफाई करते हैं। But in case of crystal system वहाँ पर हम किसके बेसिस पे क्लासीफाई कर रहे थे, वहाँ पर हम क्लासीफाई कर रहे थे on the basis of axial, ठीक है, एक्सिस का जो भी पैरामीटर्स थे on the basis of axis, axis के डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स थे। लाइक हमने वहाँ पर रिलेटिव लेंथ देखा था, नंबर ऑफ एक्सिस देखा था, and angle existing between the crystallographic axis, ये तीन के बेसिस पे हम वहाँ पर क्लासीफाई कर रहे थे crystal system को, ठीक है। crystal system हम बना रहे थे या फिर crystal system को सिक्स टाइप में हम क्लासीफाई कर रहे थे, सब डिवाइड कर रहे थे। But in case of crystal class इसको हम क्या symmetry elements के बेसिस पे क्लासीफाई करने को ट्राई करेंगे। और टोटल हमारे पास 32 class है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू symmetry एलिमेंट हमने crystal को 32 class में डिवाइड किया, और वो 32 class फिर लाइक इससे पहले हमने जो crystal system देखा था, हर एक crystal system में कुछ ना कुछ class आएंगे, ठीक है। लाइक you have cubic crystal system और you can say isometric crystal system, तो उसके अंदर भी कुछ class आएंगे। उसी तरह आपके पास था टेट्रागोनल, हेक्सागोनल, ठीक है, इस तरह के crystal system थे। तो इंडिविजुअल crystal system के अंदर कुछ class भी आएंगे, ठीक है। चलिए फिर देखते हैं crystal का class क्या है। तो एक इंट्रोडक्टरी आपको मैं बता दिया, या फिर एक इंट्रोडक्शन जो कि आपको एक विजन आपका क्लियर हो जाए, या फिर जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं उसके बारे में थोड़ा सा आपका बेसिक आइडिया आ जाए, इसीलिए मैं थोड़ा सा डिस्कशन किया है अबाउट your introduction. तो crystal class क्या है, the classification of crystals into classes. तो crystal को हमने classes में क्लासीफाई किया, तो क्लासीफाई जो हमने किया किसके ऊपर हमने बेसिस करके किया, degree and nature of the element of symmetry. Okay, degree and nature of the elements. तो हमने जो क्लासीफाई किया crystal class को, तो किसके बेसिस पे किया, डिग्री पे, and nature of the elements of symmetry. तो symmetry का जो भी मतलब degree of symmetry you can say, मतलब कितना ज़्यादा वो कोई भी एक crystal Symmetry दिखा रहा है, और वो जो symmetry का नेचर क्या है, ठीक है।
plane_of_symmetry उसमें कितने रहेंगे, axis_of_symmetry कितने रहेंगे, centre_of_symmetry कितने रहेंगे। तो यह plane_of_symmetry या फिर जो टर्म आ रहा है axis_of_symmetry या फिर centre_of_symmetry, अभी Symmetry के रिगार्डिंग भी हमने इससे पहले डिस्कशन किया था, ठीक है। Symmetry के ऊपर कंप्लीट हमने एक वीडियो के वीडियो से डिस्कशन करने को ट्राई किया था, जिसमें हमने plane_of_symmetry कब बोलना है, plane_of_symmetry क्या है वो चीज़ देखा था, लाइक दैट हमने देखा था axis_of_symmetry and all thing about your axis_of_symmetry and like that हम centre_of_symmetry भी देखे थे। तो हाँ, crystal मतलब crystal को हम क्लासीफाई कर रहे हैं कुछ classes में, और वो क्लासीफाई जो है degree and nature of the element of symmetry, symmetry element का डिग्री के ऊपर और उसका नेचर के ऊपर हम बेस करके इसको क्लासीफाई करने को ट्राई कर रहे हैं crystal को into some classes. It has been shown mathematically that only 31 combination of symmetry element are possible. तो हाँ, ये देखा गया मैथमेटिकली जब हमने काउंट किया तो हाँ 31 कॉम्बिनेशन ऑफ Symmetry। तो हाँ, Symmetry का जो भी हमने इससे पहले देखा, Symmetry का हम नेचर देखेंगे और डिग्री देखेंगे, तो इसका कॉम्बिनेशन से हमें 31 क्या मिला, कॉम्बिनेशन ऑफ Symmetry दे, एलिमेंट देखने को मिला, ठीक है। तो हाँ, 31 कॉम्बिनेशन ऑफ Symmetry एलिमेंट देखने को मिले अकॉर्डिंग टू कैलकुलेशन मैथमेटिकली ये हमने देखा, क्योंकि हम यहाँ पर क्लासीफाई ही कर रहे हैं crystal को into classes on the basis of symmetry, और Symmetry में भी डिग्री एंड उसका नेचर के बेसिस पे हम क्लासीफाई कर रहे हैं, Symmetry का डिग्री और नेचर के बेसिस पे। तो 31 हमें कॉम्बिनेशन देखने को मिला Symmetry का, ठीक है। एक crystal में भी विदाउट एनी Symmetry और एक crystal रहेगा जो विदाउट एनी Symmetry। तो हाँ, ये 31 एंड ए crystal, तो 31 एंड 1 मिल गया हो 32 दस there are in all only, ठीक है, 32 crystal classes, दस there are in all only 32 crystal classes. तो हाँ, इसके द्वारा आपको 32 crystal के क्लास मिले। मीन्स हमने जो classes में डिवाइड किया टू द crystal, crystal को जो भी हमने classes में डिवाइड किया, 32 classes में डिवाइड किया, अब वो 32 क्लास कैसे बने, on the basis of nature and degree of symmetry element. और जब हमने ये आपका जो Symmetry एलिमेंट था या फिर उसका नेचर था या फिर डिग्री था, ठीक है, तो उसको मतलब हमने जब ऑब्जर्व किया तो मैथमेटिकली आपको 31 कॉम्बिनेशन ऑफ Symmetry एलिमेंट देखने को मिले और एक crystal था विदाउट Symmetry। तो ये दोनों को जब हमने ऐड किया 32 हुआ, तो हमारे पास 32 classes बने ऑफ crystal, ठीक है। All the 32 classes are grouped into 6 crystallographic system, और जितने भी 32 क्लास हमारे पास बने, ठीक है, और इसको हमने ग्रुप किया 6 crystal system के अंदर। इससे पहले हमने देखा था crystal system, about your 6 crystal system, like you have cubic crystal system, then you have tetragonal, hexagonal, orthorhombic, monoclinic and triclinic. ये इंडिविजुअल एक एक crystal के सिस्टम है। तो हमारे पास 6 crystal system था on the basis of crystallographic axis. तो ये जो 32 हमें क्लास मिला, ये 32 क्लास को हमने ग्रुप किया या फिर 32 क्लास को हमने कुछ जो crystal हमारे पास सिस्टम है उसके अंदर कुछ कुछ क्लास को हमने रखा, ठीक है। तब वो क्या है वो भी आगे हम देखेंगे। चलिए फिर देखते हैं किस तरह हमने उसको अरेंज किया।
आपके पास crystal system है और नंबर ऑफ classes है। तो ये जो thirty two thirty two class थे ना, तो 32 क्लास को भी हमने वो नंबर ऑफ classes में मतलब कुछ कुछ crystal system के अंदर रखने को ट्राई किया। अब कितना, कौन से crystal system में कितना क्लास, मतलब कितने नंबर ऑफ क्लास को हमने रखा, वो चीज़ देखेंगे। तो स्टार्टिंग में है आपके पास आइसोमेट्रिक और क्यूबिक crystal system. तो क्यूबिक crystal system में हमने 5 क्लास को रखा out of 32, we have 32 class, ठीक है, according to your element of symmetry, ठीक है। एलिमेंट ऑफ Symmetry के बेसिस पे हमने crystal को क्लासीफाई किया इंटू 32 classes, और वो 32 classes में से भी 5 क्लास को हमने आइसोमेट्रिक crystal system के अंदर रखा। Like that in tetragonal crystal system हमने क्या 7 क्लास रखा आउट ऑफ 32, 32 से हम यहाँ पर 7 क्लास हम रखें। उसी तरह हेक्सागोनल crystal system में, तो हेक्सागोनल crystal system का दो, दो डिवीजन है, ठीक है, एक है hexagonal division and another one is trigonal division. जब हम इंडिविजुअल हेक्सागोनल crystal system के ऊपर डिस्कस करेंगे तो वहाँ पर हम देखेंगे हेक्सागोनल crystal system क्या है एंड योर ट्राइगोनल डिवीजन क्या है, ठीक है, या फिर ट्राइगोनल crystal system जो कि हेक्सागोनल के अंडर में आता है वो क्या है। तो हाँ, जब बात करते हैं हेक्सागोनल crystal system का तो उसका दो डिवीजन है, एक है hexagonal crystal system and second one is your trigonal crystal system. तो दो डिवीजन है उसका, trigonal division and hexagonal division. तो हेक्सागोनल का जो डिवीजन 1 था या फिर हेक्सागोनल crystal system, उसमें 7 क्लास को रखा गया, 7 क्लास को। And like that in trigonal trigonal crystal system which is a division of hexagonal crystal system, उसमें हमने 5 classes को रखा आउट ऑफ 32। तो हाँ, कुछ इस तरह हम ग्रुपिंग कर रहे हैं जैसे कि हमने स्टार्टिंग में देखा। All the 32 classes are grouped into 6 crystallographic system. तो हाँ, जो भी हमारे पास 6 crystallographic सिस्टम थे या फिर crystal के सिस्टम थे, ये 32 क्लास को हमने उसी के अंदर कैटेगराइज करने को ट्राई किया। तो हमने देखा था ट्राइगोनल डिवीजन तक, trigonal division which is a division of hexagonal crystal system. तो उसके अंदर हमने ट्राइगोनल के अंदर 5 classes को रखा था। Like that you have orthorhombic crystal system and monoclinic and triclinic crystal system. तो हाँ, ऑर्थोरोम्बिक crystal system के अंदर आपका 3 classes है and in monoclinic crystal system आपके पास 3 classes है and in triclinic crystal system यहाँ पर आपके पास 2 क्लास है। तो इस तरह हमने 32 क्लास को कैटेगराइज किया या फिर ग्रुप किया, या फिर 32 क्लास को हमने कुछ इस तरह डिस्ट्रीब्यूशन किया अमोंग द crystal system, ठीक है। तो ये तो था एक मतलब क्या बोलते हैं बेसिक वाला, मतलब crystal के क्लास के रिगार्डिंग एक बेसिक चीज़ था जो कि हमने देखा स्टार्टिंग से crystal का क्लास को किस तरह हमने क्लासीफाई किया on the basis of symmetry element, ठीक है। और symmetry element के अकॉर्डिंग भी हम, हमें वो जो symmetry element था उसका 31 कॉम्बिनेशन देखने को मिला और एक crystal था विदाउट एनी Symmetry। तो इस तरह हमारे पास 32 क्लास बने। उस 32 क्लास को हमने crystal system के अंदर रखने को ट्राई किया और कुछ इस तरह हमने उसको अरेंज किया। In cubic crystal system you have five five classes, in tetragonal 7 classes, in hexagonal division 1 7 classes, in in hexagonal which is your second division known as trigonal division, ठीक है। हेक्सागोनल का और एक जो डिवीजन है सेकंड नंबर वाला डिवीजन और you can say trigonal division जो कि हेक्सागोनल के अंडर में आता है, वहाँ पर हमने फाइव क्लासेस को रखा। लाइक दैट ऑर्थोरोम्बिक में थ्री क्लासेस एंड मोनोक्लिनिक में थ्री क्लासेस एंड ट्राइक्लिनिक में टू क्लासेस। तो कुछ इस तरह हमने 32 क्लास को डिस्ट्रीब्यूट किया। तो क्या crystal का क्लास यहीं पर एंड हो जाता है? नहीं। इसके बाद जब हम इंडिविजुअल crystal system को डिस्कस करके एंड कर लेंगे तो उसके बाद हम आएंगे crystal के क्लास के ऊपर डिस्कशन करने के लिए। तो वहाँ पर कुछ डिटेल में हम डिस्कस करेंगे, उसका प्रोजेक्शन देखेंगे, एच एम सिंबल देखेंगे, हर एक चीज़ रिगार्डिंग और crystal के क्लास के ऊपर हम देखेंगे रिगार्डिंग और crystal class. तो और भी कुछ चीज़ है, जैसे कोई मतलब कोई क्लास है जो कि हाईएस्ट डिग्री ऑफ symmetry दिखाता है तो उसको क्या बोलना है, तो वो सब चीज़ भी थोड़ा सा देख लेते हैं। जब हम crystal class के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं तो और भी कुछ बेसिक चीज़ें देख लेते हैं crystal के क्लास के ऊपर। इसके बाद हम जो भी crystal के क्लास के ऊपर डिस्कशन करेंगे तो इंडिविजुअल क्लास के ऊपर डिस्कस करेंगे, उसका प्रोजेक्शन देखेंगे, उसका एच एम सिंबल देखेंगे, हर एक चीज़ देखेंगे। जैसे कि हमने स्टार्टिंग में ही देखा कि हमने ये जो crystal के क्लास को कैटेगराइज किया या फिर हमें crystal का जो भी 32 क्लास मिला किसके बेसिस पे मिला, on the basis of degree and nature of the element of symmetry, ठीक है। तो हाँ, अब हम यहाँ पर तो बात कर लिए symmetry का, लेकिन कुछ तो ऐसे भी हमारे पास crystal system होंगे ना जिसमें बहुत ज़्यादा आपको symmetry देखने को मिले या फिर you can say highest number of symmetry, और कुछ ऐसे भी crystal system है जिसमें आपको लोएस्ट नंबर ऑफ symmetry देखने को मिले या फिर डिग्री ऑफ symmetry देखने को मिले। तो किस crystal system में हाईएस्ट नंबर ऑफ symmetry देखने को मिलता है, किसमें लोएस्ट नंबर ऑफ symmetry देखने को मिलता है, वो भी चलिए फिर देखते हैं। The highest degree of symmetry is shown by the isometric crystal system. तो हाँ, इसी को ही आप क्यूबिक crystal system भी बोलते हो, इससे पहले हमने देखा था क्यूबिक crystal system को ही हम आइसोमेट्रिक crystal system बोल सकते हैं। तो हाईएस्ट डिग्री ऑफ symmetry, तो symmetry सबसे ज़्यादा आपको किसमें देखने को मिलेगा, in isometric crystal system, and the lowest degree of symmetry is exhibit by the triclinic crystal system. तो हाँ, ट्राइक्लिनिक crystal system के अंदर आपको लोएस्ट डिग्री ऑफ symmetry देखने को मिलेगा। लाइक दैट आप जब बात करोगे हाईएस्ट डिग्री ऑफ symmetry के, तो हाईएस्ट नंबर ऑफ symmetry का, तो हाँ वो आपको आइसोमेट्रिक crystal system में देखने को मिलेगा, और you can say cubic crystal system. In every system the classes, obviously हम बात करें क्लास के ऊपर, ठीक है, तो किसका क्लास, crystal का क्लास। तो in every system the class which show the highest degree of symmetry. तो हाँ, हर एक crystal system में, लाइक अभी इससे पहले हमने देखा था क्यूबिक crystal system में हमने पांच क्लास को रखा था, टेट्रागोनल में सेवन क्लास हमने रखा था, ठीक है, ऑर्थोरोम्बिक में हमने थ्री क्लास रखा था, और मोनोक्लिनिक में हम हमने three class, like that in triclinic हमारे पास टू क्लास था, ठीक है, या फिर टू क्लासेस थे in your triclinic crystal system. तो हाँ, जो इंडिविजुअल जो भी क्लासेस है उनमें से जो भी क्लास, लाइक अगर मैं बात करूँ आइसोमेट्रिक crystal system का, तो आइसोमेट्रिक crystal system में आपके पास फाइव क्लासेस है। तो फाइव क्लासेस में से जो भी class highest degree of symmetry दिखाएगा तो उसी को ही हम बोलेंगे होलोहेड्रल और नॉर्मल क्लास, ठीक है।
इन एवरी सिस्टम, जो भी एवरी सिस्टम मीन्स यहाँ पर आपके सिक्स, जो भी सिक्स सिस्टम्स है, हर सिस्टम में कुछ ना कुछ crystal के क्लास है। तो हर सिस्टम में जो भी क्लास है उस, उसी क्लास में से, ठीक है, जो हाईएस्ट डिग्री ऑफ सिमेट्री दिखाएगा, हाईएस्ट डिग्री ऑफ सिमेट्री, उसी को ही हम बोलेंगे होलोहेड्रल और नॉर्मल क्लास। होलोहेड्रल क्लास भी आप बोल सकते हो या फिर नॉर्मल क्लास भी हम उसको बोल सकते हैं। तो हाँ, नॉर्मल क्लास हम किसको बोलेंगे? जो भी class highest degree of symmetry दिखाएगा इन ए crystal system. कोई भी crystal system उसके अंदर मल्टीपल नंबर ऑफ क्लासेस है और उसी मल्टीपल नंबर ऑफ क्लासेस में से इंडिविजुअल सिस्टम के अंदर जो भी मल्टीपल नंबर ऑफ क्लासेस है उसी क्लासेस में से जो class highest degree of symmetry दिखा रहा है, ठीक है, उसी को ही हम बोलेंगे होलोहेड्रल क्लास और you can say normal class, ठीक है। तो ये था ऑल अबाउट योर crystal के क्लास। कुछ भी डाउट हो कमेंट कर दीजिए। Thank you for watching.